हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र History का डिस्कशन है। आज से हम लोग History को स्टार्ट कर रहे हैं। History में सबसे पहले हम लोग जो है प्राचीन भारत का जो इतिहास है इसके बारे में DISCUSS करेंगे। प्राचीन भारत का जो इतिहास है इसमें सबसे पहले पाषाण काल के बारे में DISCUSS करेंगे और पाषाण काल के रिगार्डिंग में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को भी एनालिसिस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पाषाण काल के बारे में DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को भी हम लोग जो है DISCUSS करेंगे। अगर बात करें तो जिस काल का कोई लिखित यानी जिस समय कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है, लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, कुछ लिखा नहीं गया उस समय में, तो उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। प्रागैतिहासिक काल में कोई भी लिखित विवरण उपलब्ध नहीं है। आद ऐतिहासिक काल में लिपि के साक्ष्य तो हैं, लेकिन उनके जो लिखे गए जो शब्द हैं वो अपठ्य हैं, यानी पढ़ा नहीं जा सका है या दुर्बोध होने के कारण उनसे कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है। जब अगर बात करें तो जब से लिखित विवरण मिलते हैं उस समय को ऐतिहासिक काल कहते हैं। प्रागैतिहासिक, याद रखिए, प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत पाषाण कालीन सभ्यता और आध इतिहास के अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता और ताम्र पाषाण कालीन सभ्यता यानी आहाड़, जोरवे, ये सभी जो है इसके अंतर्गत आती हैं। जबकि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास से ऐतिहासिक काल का जो है शुरुआत होता है। अगर बात करें तो सर्वप्रथम अठारह में भारत में पाषाणकालीन सभ्यता का अनुसंधान प्रारंभ हुआ, याद रखिएगा अठारह ईस्वी में। पाषाण निर्मित उपकरणों की अधिकता के कारण संपूर्ण पाषाण युगीन संस्कृति को तीन मुख्य चरणों में विभाजित किया गया। ये है पुरा पाषाण काल, दूसरा है मध्य पाषाण काल और तीसरा है नौ पाषाण काल। ये तीनों काफी महत्वपूर्ण है, इसको बारी-बारी से हम लोग DISCUSS भी करेंगे। देखिए, उपकरणों के विभिन्नता के आधार पर पुरा पाषाण काल को भी तीन कालों में, तीन वर्गों में विभाजित कर दिया गया, तीन पीरियड में डिवाइड कर दिया गया है। पहला है पूर्व पुरा पाषाण काल। पूर्व पुरा पाषाण काल, देखिए क्रोड उपकरण यानी हस्त कुठार, खंडक और विदारणी। दूसरा है मध्य पुरा पाषाण काल, इसके अंतर्गत जो उपकरण आते हैं फलक आता है, फलक, ठीक है। तीसरा है उच्च पुरा पाषाण काल, इसमें जो उपकरण आते हैं इस समय में वो है तक्षिणी और खुरचनी, ठीक है। सर्वप्रथम पंजाब की सोहन नदी घाटी जो कि पाकिस्तान में है, यहां से चापर चापिंग, याद रखिएगा, चापर चापिंग पेबुल संस्कृति के उपकरण प्राप्त हुए हैं। सर्वप्रथम तमिलनाडु के चेन्नई के समीप बदमदुरै, याद रखिएगा, बदमदुरै तथा अतिरमपक्कम से हैंड एक्स यानी हाथ के कुल्हाड़ी जो है संस्कृति के उपकरण प्राप्त किए गए। हैंड एक्स संस्कृति के उपकरण, ठीक है। इस संस्कृति के अन्य उपकरण कलीवर, स्क्रेपर आदि हैं। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिक रॉबर्ट ब्रूस फुट, याद रखिएगा नाम इंपॉर्टेंट है, रॉबर्ट ब्रूस फुट ब्रिटिश भूवैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। यह भी पूछा गया था, इससे मतलब कि या ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट मतलब कि जो वैज्ञानिक थे, यानी इनका संबंध किन किन से था, भूवैज्ञानिक से था या पुरातत्वविद से था, दोनों से था, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा भूवैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। अठारह में रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट ने तमिलनाडु के चेन्नई के पास पलवरम नामक स्थान से पहला हैंड एक्स यानी हाथ के कुल्हाड़ी का जो है प्राप्ति किया। उनके मित्र विलियम किंग ने अतिरमपक्कम से पूर्व पाषाण काल के उपकरण जो है खोज निकाले। 1935 में डी टेरा के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? डी टेरा, इनके नेतृत्व में एल कैम्ब्रिज अभियान दल ने सोहन घाटी में सबसे महत्वपूर्ण अनुसंधान कार्य किए। बेलन घाटी में याद रखिएगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय के जी आर शर्मा के निर्देशन में अनुसंधान कार्य किया गया। पूरे पाषाण काल से संबंधित यहाँ जो है 44 पूरा स्थल प्राप्त हुए हैं, 44 उपकरणों के अतिरिक्त बेलन के लोहंदा नाला क्षेत्र से इस काल की जो है अस्थि निर्मित यानी हड्डियों से निर्मित मातृ देवी की एक प्रतिमा भी मिली है, जो संप्रति कौशाम्बी संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। फलकों की अधिकता के कारण मध्य पुरा पाषाण काल को याद रखिएगा, फलकों के अधिकता के कारण मध्य पुरा पाषाण काल को जो है इसको जो है फलक संस्कृति या फलक ब्लेड स्क्रेपर संस्कृति भी कहा जाता है। इन उपकरणों का निर्माण क्वार्टजाइट पत्थरों से किया गया है। पूरा पाषाण कालीन मानव का जीवन पूर्णतः जो है मतलब कि प्राकृतिक था, प्रकृति पर ये निर्भर थे, वे शिकार पर निर्भर रहते थे, शिकार किया करते थे। उनका भोजन मांस और कंदमूल हुआ करता था। अग्नि के प्रयोग से अपरिचित रहने के कारण वे कच्चा मांस का उपभोग करते थे। यानी इस समय अग्नि का जो आ, कह सकते हैं कि खोज नहीं हुआ था, अग्नि का प्रयोग नहीं होता था। इस युग का मानव शिकारी हुआ करता था और इस काल के मानव को पशुपालन और कृषि का ज्ञान नहीं था।
भारत में मध्य पाषाण काल के विषय में जानकारी अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्राप्त हुई, जब आर्कीबाल्ड, याद रखिएगा, आर्कीबाल्ड कैंपबेल कार्लाइल ने विंध्य क्षेत्र से रॉक पेंटिंग यानी शैल चित्र, रॉक यानी पत्थर पर किए गए पेंटिंग की जो है खोज निकाला और मध्य पाषाण काल के विशिष्ट औजार जो थे सूक्ष्म पाषाण काल या पत्थर के बहुत छोटे औजार थे। जो मध्य पाषाण काल के औजार थे, कैसे थे ये? सूक्ष्म पाषाण या मतलब कि छोटे छोटे पत्थरों से या पत्थर के बहुत छोटे औजार हुआ करते थे। भारत में मानव अस्थि पंजर सर्वप्रथम जो है मध्य पाषाण काल से ही प्राप्त होने लगता है। गुजरात स्थित लंघनाज एक महत्वपूर्ण मध्य पाषाणकालीन पूरा स्थल है, जगह है। यहाँ से लघु पाषाणोपकर पाषाणों उपकरणों के अतिरिक्त पशुओं की हड्डियां, कब्रिस्तान और कुछ मिट्टी के बर्तन की भी प्राप्ति हुई है। यहां से चौदह मानव कंकाल भी मिले हैं। कितना? चौदह। मध्य पाषाणकालीन महदहा, ये कहां पर है? प्रतापगढ़, उत्तर प्रदेश में। यहां से हड्डी और सींग से निर्मित उपकरण की प्राप्ति हुई है। जी आर शर्मा ने महदहा के महदहा के तीन क्षेत्रों का जिक्र किया है, जो झील क्षेत्र, बूचड़खाना संकुल क्षेत्र और कब्रिस्तान निवास क्षेत्र में बटा था। बूचड़खाना संकुल क्षेत्र से हड्डी और सींग निर्मित उपकरण और आभूषण बड़े पैमाने पर पाए गए हैं। डॉक्टर जय नारायण पांडे के द्वारा लिखित पुस्तक पुरातत्व विमर्श में महदहा, सराय नाहर राय और दमदमा तीनों ही स्थलों से हड्डी के उपकरण एवं आभूषण पाए जाने का उल्लेख है। दमदमा में किए गए उत्खनन के फलस्वरूप पश्चिमी और मध्यवर्ती क्षेत्रों से कुल मिलाकर 41 मानव शवाधान यानी मानव का जो शव है प्राप्त हुआ, ज्ञात हुआ, शवाधान ज्ञात हुए हैं इकतालीस, ठीक है। और इन शवधानों में से पांच शवाधान युग में यानी पेयर कह सकते हैं, पेयर शवाधान है और एक शवधान में यानी एक कब्र में तीन मानव कंकाल का एक साथ दफनाए गए का जो है या दफनाए हुए प्रमाण मिलते हैं, दफनाए हुए मिले हैं। शेष मतलब कि कब्रों में एक एक कंकाल मिले हैं। इस प्रकार कुल 48 मानव कंकाल प्राप्त हुए हैं। सराय नाहर राय से ऐसी समाधि मिली है जिसमें चार मानव शव और मतलब कि चार मानव शव जो है एक साथ दफनाए गए थे। कहां से? तो सराय नाहर राय से। यानी कह सकते हैं कि यहां पर जो है जो साक्ष्य की प्राप्ति हुई, यहां पर इस साक्ष्य के प्राप्ति से यह पता चलता है कि यहाँ पे संयुक्त कह सकते हैं मतलब कि शवों को, लोगों को दफनाने की प्रथा थी। यहाँ की कब्रें यानी समाधियां आवास क्षेत्र के अंदर स्थित थी।
ठीक है, जहां लोग रहते थे वहीं पर इनकी कब्रें जो है स्थापित हुआ करती थी। कब्रें छिछली और अंडाकार थी। विंध्य क्षेत्र के लेखैया के, विंध्य क्षेत्र के एक जगह है लेखैया, लेखैया के शिलाश्रय संख्या वन से मध्य पाषाणिक लघु पाषाण उपकरणों के अतिरिक्त सत्रह मानव कंकाल की प्राप्ति हुआ है, जिनमें से कुछ सुरक्षित हालत में भी पाए गए हैं। अधिकांशतः जो है छत बिछत अवस्था में है, यानी आ, मतलब कि टुकड़े के रूप में प्राप्त हुए हैं। अमेरिका के ओरेगॉन विश्वविद्यालय के जॉन आर लुकास, याद रखिएगा, अमेरिका के ओरेगॉन विश्वविद्यालय के जॉन आर लुकास के अनुसार लेखैया में कुल 27 मानव कंकालों की अस्थियां मिली हैं। पशुपालन का प्रारंभ मध्य पाषाण काल में हुआ। पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़ यानी मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम तथा बागौर राजस्थान के भीलवाड़ा में है, यहां से प्राप्त हुए हैं। मध्य पाषाण काल के जो मानव हैं शिकार करके, मछली पकड़ के और खाद्य वस्तुओं का संग्रह करके अपना पेट भरते थे। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित भीमबेटका प्रागैतिहासिक शैल चित्रकला का श्रेष्ठ उदाहरण है। अब तक 700 से भी अधिक जो है शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं। इनमें से 500 में चित्रकारी प्राप्त हुई है। इनमें से यूनेस्को ने 243 को क्रमांक प्रदान किया है। यूनेस्को ने भीमबेटका शैल चित्रों को विश्व विरासत सूची में सम्मिलित किया है। सर्वप्रथम खाद्यान्नों का उत्पादन नौ पाषाण काल में प्रारंभ हुआ। इसी काल में गेहूं की कृषि प्रारंभ हुई। नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीपों में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल जो है उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लहुरा देव है। यहाँ से 9000 ईसा पूर्व से 7000 ईसा पूर्व के बीच के चावल के जो है साक्ष्य की प्राप्ति हुआ, हुआ है। उल्लेखनीय है कि इस नवीनतम खोज के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला जो स्थल है वो है मेहरगढ़। ठीक है, पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है। यहाँ से 7000 ईसा पूर्व के गेहूं के साक्ष्य मिले हैं, जबकि प्राचीन, प्राचीनतम चावल यानी धान के जो साक्ष्य है या साक्ष्य वाला जो स्थल है वह है कोल्डी हवा। ये प्रयागराज जिले में बेलन नदी के तट पर स्थित है और यहाँ से 6500 ईसा पूर्व के चावल के भूसी के साक्ष्य की प्राप्ति हुई है। ठीक है, मतलब कि या प्राप्ति जो है माना गया है। चीन के यांगजी नदी, जो यांगची नदी घाटी है, इस क्षेत्र में लगभग 7000 ईसा पूर्व चावल जो है उगाया गया था। मक्का लगभग 6000 ईसा पूर्व का प्रथम साक्ष्य मैक्सिको में पाया गया।
मेहरगढ़ से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल बुर्ज होम यानी जम्मू कश्मीर से प्राप्त हुआ है। गर्त आवास के साक्ष्य भी यहीं से प्राप्त हुए। इस पूरा स्थल की खोज 1935 में डी टेरा एवं पीटरसन ने की थी। गुफकराल जम्मू कश्मीर में स्थित नौ पाषाणिक स्थल है। गुफकराल का अर्थ होता है कुलाल यानी कुम्हार की गुहा। यहाँ के लोग कृषि और पशुपालन का कार्य करते थे। चिरांद बिहार के सारण जिले में स्थित है और यहाँ से नवपाषाणिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहाँ से हड्डी के अनेक उपकरण जो है प्राप्त हुए हैं। यहाँ से प्राप्त उपकरण हिरण के सींगों से निर्मित है। नवपाषाण युगीन दक्षिण भारत में मृतकों को दफनाने के स्थल के रूप में बृहद पाषाण स्मारकों की पहचान की गई। देखिए, अगर बात करें तो नवपाषाण काल से संबंधित राख के टीले, राख के टीले कर्नाटक में बेलारी जनपद में स्थित संगन कलू नामक स्थान से प्राप्त हुए। पिकली हल, उतनूर आदि स्थलों से भी राख के टीले जो है प्राप्त हुए हैं। ये राख के टीले नवपाषाण युगीन पशुपालक समुदायों के मौसमी शिविरों के जल जल अवशेष हैं। यानी या यूं कह सकते हैं कि ये जो राख के टीले हैं, मान लीजिए ये नवपाषाण युगीन जो पशुपालक थे, जो पशुओं को चराते थे, पालते थे, वो क्या करते थे कि अपने समुदायों के साथ इधर उधर पशुओं को अपने चराने के लिए चले जाते थे और अपना शिविर डालकर वहीं पे कुछ समय जो है समय को व्यतीत करते थे, कुछ समय के लिए रहते थे और वहां पे क्या करते थे कि अपने जैसे कुछ जलावन के चीजों को या लकड़ी या कुछ अन्य चीजों को जलाने के बाद जलाते थे, तो वही जो अवशेष है जो है मतलब कि मौसमी शिविरों के जो जले अवशेष हैं वो प्राप्त हुए हैं। आग का उपयोग नवपाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। तो आग का जो खोज है नवपाषाण काल, नवपाषाण काल में हुई थी और नवपाषाण काल की ये काफी महत्वपूर्ण उपलब्धि है, इसको याद रखना, मतलब याद रखना है। ये ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। धातुओं में सबसे पहले जो है तांबे का प्रयोग हुआ। धातुओं में सबसे पहले किसका प्रयोग हुआ, ये प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है, सही जवाब हो जाएगा किसका, याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा तांबे का। ठीक है, याद रखिएगा। देखिए अगर बात करें तो आ, इस चरण में पत्थर के तांबे के उपकरणों का साथ साथ प्रयोग जारी रहा। यानी इस चरण में, यानी इस समय धातु और पत्थर दोनों उपकरण जो है प्रचलित रहे, इसी कारण इसे ताम्र पाषाणिक संस्कृति कहा जाता है।
यानी कैलकोलिथिक कल्चर भी कहते हैं। भारत में ताम्रपाषाण युग की बस्तियां दक्षिण पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश, पश्चिमी महाराष्ट्र तथा दक्षिण पूर्वी भारत में जो है पाई गई है। याद रखिएगा, अगर बात करें तो देखिए दक्षिण पूर्वी राजस्थान में अनेक पुरास्थलों की खुदाई हुई है। यह है आहाड़, बलाथल, बागौर, ओजियाना एवं गिलुंद। यह पूरा स्थल बनास घाटी में स्थित है। बनास घाटी में स्थित होने के कारण इसे बनास संस्कृति भी कहते हैं। आहाड़ का प्राचीन नाम तांबवती यानी तांबा वाली जगह है। गिलुंद, बलाथल, ओजियाना में घरों को चार दीवारी से घेरा गया है। चार दीवारी से घरों को जो है घेरा गया है। आहाड़ के पास गिलुंद में मिट्टी की इमारत जो है बनी हुई है, लेकिन कहीं-कहीं पक्की ईंटें भी लगी हैं। गिलुंद में तांबे के टुकड़े मिलते हैं। आहाड़ संस्कृति का जो समय है याद रखिएगा 2100 से 1500 ईसा पूर्व, और अन्य ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों से आहाड़ संस्कृति भिन्न है, क्योंकि जहां दूसरे केंद्रों में लाल व काले लेप के मृद भांड बने हैं, वहीं जो है यहां पर इस लेप के ऊपर सफेद रंग से चित्रकारी की गई कृष्ण लोहित मृद भांड परंपरा विशिष्ट रही है। पश्चिमी मध्य प्रदेश में मालवा, कैथा, एरण और नौदा टोली प्रमुख स्थल हैं। ये जो स्थल है पश्चिमी मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा, मिलान करने के लिए भी दिया जाता है। नौदा टोली मध्य प्रदेश का एक महत्वपूर्ण ताम्रपाषाणिक पुरास्थल है जो खरगोन जिले में स्थित है। इसका उत्खनन एच डी संकालिया ने कराया था और यह प्रश्न काफी बार पूछा गया है। एच डी संकालिया का नाम याद रखिएगा। यहां से मिट्टी, बांस और फूस के बने चौकोर एवं वृत्ताकार घर मिले हैं। यहाँ के मूल मृदभांड लाल काले रंग के हैं, जिन पर ज्यामितीय आरेख उत्कीर्ण है। कैथा संस्कृति जो हड़प्पा संस्कृति की जो है कनिष्ठ समकालीन है, इसके मृद भांडों में कुछ प्राक हड़प्पीय लक्षण दिखाई देते हैं। साथ ही इन पर हड़प्पाई प्रभाव भी स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। इस संस्कृति की लगभग 40 बस्तियां मालवा क्षेत्र से प्राप्त हुई है, जो अत्यंत छोटी-छोटी है। मालवा संस्कृति अपनी अपने मृद भांडों की उत्कृष्टता के लिए जो है जानी जाती है। मध्य प्रदेश में कैथा और एरण की तथा पश्चिमी महाराष्ट्र में इनाम गांव की बस्तियां किलाबंद है। पश्चिमी महाराष्ट्र के प्रमुख पुरास्थल हैं अहमदनगर जिले में जोरवे, नेवासा और दैमाबाद। पुणे जिले में चंदौली, सोनगांव, इनामगांव, प्रकाश, नंदुरबार जिला जो है और नासिक यानी नासिक जिला में ये सभी पुरास्थल जोरवे संस्कृति के हैं। अब तक लगभग जो है ज्ञात 200 जोरवे स्थलों में प्रवरा नदी के तट पर स्थित दैमाबाद सबसे बड़ा है। नेवासा ये भी जोरवे संस्कृति स्थल है। ये ये जो नेवासा है, नेवासा से पटसन का साक्ष्य जो है प्राप्त हुआ है।
टोटीदार पात्र परंपरा जो है जोरवे संस्कृति की महत्वपूर्ण पहचान है। महाराष्ट्र की ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति यानी जोरवे संस्कृति के नेवासा, दैमाबाद, चंदौली, इनामगांव आदि पुरास्थलों में मृतकों को उत्तर से दक्षिण दिशा में घरों के फर्श के नीचे दफनाए जाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आरंभिक ताम्र पाषाण अवस्था के इनाम गांव स्थल पर चूल्हों सहित बड़े बड़े जो है कच्ची मिट्टी के मकान और गोलाकार गड्ढे वाले मकान मिले हैं। पश्चात अवस्था में पांच कमरों वाला एक मकान मिला है, जिसमें चार कमरे आयताकार और एक वृत्ताकार है। इनाम गांव में सौ से अधिक घर और अनेक कब्रें पाई गई हैं। यह बस्ती किलाबंद है और खाई से घिरी हुई है। यहाँ शिल्पी या पंसारी लोग पश्चिम पश्चिम छोर पर रहते थे, जबकि सरदार जो है प्रायः अगर बात करें तो केंद्र स्थल में रहते थे, जो मुख्यतः सामाजिक विभेद का सूचक है। यहाँ से अन्नागार भी मिला है। पूर्वी भारत में गंगा तटवर्ती चिरांद के अलावा पश्चिमी बंगाल के पूर्व वर्धमान जिले के पांडुराजर ढीवी और पूर्व मेदिनीपुर जिले में महिषदल उल्लेखनीय ताम्र पाषाणकालीन स्थल है। कुछ अन्य पुरास्थल जहां खुदाई हुए हैं वे है बिहार में सेनुवार, सोनपुर और ताराडी, पूर्वी उत्तर प्रदेश में खैराडी और नरहन, बिहार, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में रहने वाले लोग जो थे छोटी टोटी वाले जलपात्र, गोड़ीदार तस्तरियां और गोड़ीदार कटोरे बनाते थे। यानी कह सकते हैं गोड़ीदार का मतलब है कि थोड़ा सा ऐसा पात्र बनाते थे जो आ, मतलब कि इनकी गहराई ज्यादा हुआ करती थी। ठीक है, दक्षिण पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश, पश्चिमी महाराष्ट्र और अन्यत्र रहने वाले ताम्र ताम्र पाषाण युग के लोग मवेशी पालन और कृषि करते थे, मवेशियों को पालते थे, कृषि कार्य करते थे। वे गाय, भेड़, बकरी, भैंस रखते थे, हिरण का शिकार करते थे। मुख्यतः अनाज, गेहूं और चावल के अतिरिक्त वे बाजरे की भी खेती किया करते थे। ताम्र पाषाण युग के लोग शिल्प कर्म से या शिल्प कर्म में निसंदेह बड़े दक्ष थे, निपुण थे और पत्थर का काम भी अच्छा किया करते थे। वे कार्नेलियन, स्टेटाइट और क्वार्टज क्रिस्टल जैसे कुछ अच्छे पत्थरों के मनके या गुटिकाएं भी बनाते थे। ये लोग जो है कताई और बुनाई जानते थे, क्योंकि मालवा में चरखे और तकलियां मिली हैं। महाराष्ट्र में कपास, सन और सेमल की रुई के बने धागे भी मिले हैं। इनाम गांव में कुंभकार, धातुकार, हाथी दांत के शिल्पी, चूना बनाने वाले और खिलौने के मिट्टी की मूर्ति बनाने वाले कारीगर भी दिखाई देते हैं। इनाम गांव में मातृ देवी की प्रतिमा जो है मिली है, जो पश्चिमी एशिया में पाई जाने वाली ऐसी प्रतिमा की जो है प्रतिरूप है। मालवा और राजस्थान में मिली रूढ़ शैली से बनी मिट्टी की वृषभ मूर्तिकाएं यह सूचित करती हैं कि वृषभ यानी सांड धार्मिक पंथ का प्रतीक था। पश्चिमी महाराष्ट्र की चंदौली और नेवासा बस्तियों में कुछ बच्चों के गलों में तांबे के मनकों का हार पहनाकर उन्हें दफनाया गया है, जबकि अन्य बच्चों की कब्रों में सामान के तौर पे जो है कुछ बर्तन मात्र हैं, बर्तन रखा गया है। महाराष्ट्र में मृतक को उत्तर दक्षिण दिशा में रखा जाता था, किंतु दक्षिण भारत में पूरब पश्चिम के दिशा में रखा जाता था। पश्चिमी भारत में लगभग संपूर्ण शवाधान यानी एक्सटेंडेड जो बरियल है प्रचलित था, जबकि पूर्वी भारत में आंशिक शवाधान यानी फ्रैक्शनल बैरियल चलता था। सबसे बड़ी निधि मध्य प्रदेश के गुंगेरिया से प्राप्त हुई है। 424 तांबे के औजार और हथियार तथा 102 चांदी के पतले प्लेट प्राप्त हुए हैं। कायथा के घर में तांबे के 28 कंगन और दो अद्वितीय ढंग की कुल्हाड़ियां भी पाई गई हैं। इसी स्थान में स्टेटाइट और कार्नेलियन जैसे कीमती पत्थरों की गोलियों के हार पात्रों में जो है जमा पाए गए हैं। गणेश्वर स्थल राजस्थान में खेतड़ी ताम्रपट्टी के सीकर झुंझुनू क्षेत्र के तांबे की समृद्ध खानों के निकट पड़ता है। दक्षिण भारत में ब्रह्मगिरी, पिकलीहल, संगनकलु, मास्की, हलूर आदि से ताम्र पाषाण युगीन बस्तियों के साक्ष्य मिले हैं। दक्षिण भारत में कृषक के अपेक्षा चरवाहा संस्कृति का जो है अधिक प्रमाण मिला हुआ है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए भारत में सर्वप्रथम 1861 ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम को पुरातत्व सर्वेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया था। यह भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। अलेक्जेंडर कनिंघम, इनका नाम याद रखिएगा। 1871 ईस्वी में पुरातत्व सर्वेक्षण को सरकार के एक विभाग के रूप में गठित किया गया था। 1909 में लॉर्ड कर्जन के समय में इसे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के रूप में केंद्रीकृत कर जॉन मार्शल को इसका नया महानिर्देशक बनाया गया था। 1902 में जॉन मार्शल ने कार्यभार जो है ग्रहण किया। इस पर आधारित अब तक जो प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट थे, मैंने शुरू में ही बताया था कि ऐसे प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से व्यक्ति क्या क्या थे, तो रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट एक क्या थे, तो याद रखिएगा भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद ये दोनों थे, यानी ए और बी दोनों ऑप्शन सही है। इनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट ब्रिटिश भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से संबंध रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट ने अठारह ईस्वी में भारत में पाषाणकालीन बस्तियों के अन्वेषण की शुरुआत की और इस प्रकार प्रश्न का उत्तर ए और बी दोनों ही हो सकते हैं। सेकंड प्रश्न है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीन या त्रियुगीय विभाजन किया था। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन किया था किसने?
तो थॉमसन ने, याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। डेनमार्क के कोपेनहेगन संग्रहालय में 1818 ईस्वी और 1820 ईस्वी में एक आयोग के रिपोर्ट के अनुसार सामग्री के आधार पर पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन जो है क्रिश्चियन, याद है क्रिश्चियन जर्गने, जर्गेनेसन थॉमसन ने किया था। जर्गेनेसन थॉमसन ने किया था। थॉमसन ने 1836 में इसी वर्गीकरण के अनुसार संग्रहालय के वस्तुओं का विवरण जो है प्रकाशित किया। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ था, किस काल में हुआ था? उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था, कब हुआ था बताइए? मध्य पाषाण काल में, यानी सही जवाब है डी ऑप्शन। मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं। ऐसे पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़ यानी नर्मदापुरम मध्य प्रदेश तथा बागौर भीलवाड़ा राजस्थान से मिले हैं। फोर नंबर है मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले वह स्थान कौन सा है? मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले वह स्थान है आदमगढ़। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। फाइव नंबर है निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? निम्नलिखित में से किस स्थल से, किस जगह से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? काफी इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिए और बताइए सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, मदहा से, बताइए मदहा और एक है सराय नाहर राय से, यानी सी और डी, सी एंड डी दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। मध्य पाषाण कालीन मदहा यानी उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। यहां से बड़ी मात्रा में हड्डी और सींग से निर्मित उपकरण की प्राप्ति हुई है। जी आर शर्मा मदहा में तीन क्षेत्रों का उल्लेख करते हैं। ये झील क्षेत्र, बूचड़खाना संकुल क्षेत्र और कब्रिस्तान निवास क्षेत्र में बटा था। बूचड़खाना संकुल क्षेत्र से ही हड्डी और सींग निर्मित उपकरण और आभूषण बड़े पैमाने पर जो है पाए गए हैं। सराय नाहर राय से भी अल्प मात्रा में हड्डी के उपकरण जो है मिले हुए हैं। सिक्स नंबर है हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं, कहां से? इसका सही जवाब हो जाएगा सराय नाहर राय से और एक बताइए मदहा से। सेम प्रश्न सेम जवाब, ऊपर में इसके बारे में हम लोगों ने DISCUSS किया है। सेवन नंबर है निम्नलिखित मध्य पाषाणिक स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूरब के क्रम में व्यवस्थित करें। निम्नलिखित मध्य पाषाणिक स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूरब के क्रम में व्यवस्थित करें। इसका सही जवाब क्या होगा, कमेंट कीजिए और बताइए सही ऑप्शन क्या है।
तो देखिए अगर इसका आ, मतलब कि इसका ऑप्शन को देखें तो जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा, चलिए देखते हैं जो सही उत्तर है यानी जो मध्य मध्य पाषाणिक स्थलों को जो भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूरब के क्रम में आप व्यवस्थित करते हैं तो इसका सही जवाब हो जाएगा। सबसे पहले आएगा मदहा, इसके बाद आएगा लेखहिया, इसके बाद आएगा पैसरा और इसके बाद बीरभानपुर, यानी सी ऑप्शन इसका सही ऑप्शन है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूरब के क्रम में मध्य पाषाणिक स्थल मदहा उत्तर प्रदेश, लेखैया उत्तर प्रदेश मिर्जापुर में और पैसरा बिहार और बीरभानपुर पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या एट, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल जो है निकले हैं, कहां से? इसका सही जवाब क्या होगा कमेंट करके बताइए। सही जवाब हो जाएगा दमदमा से। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित सराय नाहर राय, मदहा तथा दमदमा का उत्खनन हुआ। दमदमा में लगातार पांच वर्षों तक किए गए उत्खनन के फलस्वरूप पश्चिमी तथा मध्यवर्ती क्षेत्रों से कुल मिलाकर 41 मानव शवधान जो है ज्ञात हुए। कितना बताइएगा? तो इसका सही जवाब है 41 मानव शवधान ज्ञात हुए। इन शवधानों में से पांच शवधान युग में शवधान है और एक शवधान में तीन मानव कंकाल एक साथ मिले हैं, शेष शवधानों में एक एक कंकाल मिले हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या नाइन, खद्यानों के कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। खद्यानों के कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी, तो याद रखिएगा नौ पाषाण काल में। खद्यानों का उत्पादन सर्वप्रथम नौ पाषाण काल में हुआ। यही वह समय है जब मनुष्य कृषि कार्यों से परिचित हुआ। ठीक है, तो याद रखिएगा। प्रश्न संख्या दस है, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? इसका सही जवाब क्या है बताइए। तो देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा नर्मदा घाटी। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी में अवस्थित हथनौरा, जो कि मध्य प्रदेश के सिहोरा नामक जगह पर यह है, और यहां से पुरास्थल से ये जो मतलब कि कह सकते हैं कि साक्ष्य प्राप्त हुआ है इस जगह से। इसकी खोज पुरातत्वविद अरुण सोनकिया, याद रखिए अरुण सोनकिया के द्वारा उन्नीस सौ बिरासी में की गई थी।
ग्यारह है, प्रथम मानव जीवाश्म भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ था? सेम प्रश्न सेम जवाब, कमेंट कीजिए, मैंने हिंट दे दिया है। प्रथम मानव जीवाश्म भारत के किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ था? इसका सही जवाब हो जाएगा नर्मदा घाटी, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। बारह नंबर है, मानव के द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? मानव के द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था जौ, याद रखिएगा सी ऑप्शन। आधुनिक मानव समाज के द्वारा मुख्य रूप से आठ खाद्यान्न अनाजों का जो है उपभोग किया गया। कौन कौन से? तो जौ, गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, सोरगम, राई और जई। अनाजों के पौधे विभिन्न क्षेत्रों में जंगली घास के रूप में विद्यमान थे, जिन्हें बीजों के रूप में अलग-अलग क्षेत्र हैं, अलग-अलग समय पर मानव ने उगाया। वैश्विक दृष्टि से देखा जाए तो सर्वप्रथम जो बार्ली है 8000 ईसा पूर्व के आसपास भूमध्य सागर में और ईरान के मध्य स्थित पश्चिमी एशिया के देश में मानव के द्वारा उगाया गया। बाद में लगभग इन्हीं क्षेत्रों में 8000 ईसा पूर्व के आसपास ही गेहूं भी, वीट भी उगाए जाने लगा। तेरह नंबर है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहां से? काफी इंपॉर्टेंट है, सही जवाब हो जाएगा लहुरादेव, यानी बी ऑप्शन। नवीनतम खोजों के आधार पर अगर बात करें तो भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल जो है उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लहुरादेव है। यहाँ से 9000 ईसा पूर्व से 7000 ईसा पूर्व के बीच चावल के साक्ष्य की जो प्राप्ति हुई है। उल्लेखनीय है कि अगर बात करें तो इस नवीनतम खोज के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला जो स्थल है वह है मेहरगढ़, और ये पाकिस्तान के बलूच-, बलूचिस्तान में स्थित है और यहाँ से 7000 ईसा पूर्व के गेहूं के साक्ष्य भी मिले हैं। जबकि प्राचीन काल या प्रा-, प्राचीनतम में चावल के साक्ष्य वाला स्थल जो है कोल्डिहवा, ये प्रयागराज जिले में बेलन नदी के तट पर स्थित है और यहाँ से पैंसठ सौ ईसा पूर्व के चावल के भूसी के साक्ष्य की प्राप्ति हुई है। तो याद रखिएगा। अगर देखिए उपयुक्त संदर्भों में अब यदि विकल्प में लहुरा देव रहता तो विकल्प वही होगा, परंतु लहुरा देव के विकल्प में न होने की स्थिति में इसका उत्तर मेहरगढ़ होगा। चौदह नंबर है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सही जवाब है मेहरगढ़ से, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पंद्रह है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? मेहरगढ़, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
इसके बाद 16 नंबर है, नौ पाषाण युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभिक प्रमाण प्राप्त हुए हैं? नौपाषाण युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभिक प्रमाण प्राप्त हुए हैं? सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन मेहरगढ़। सत्रह नंबर है, भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, बताइए कहां से? याद रखिएगा मेहरगढ़, बी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अठारह नंबर है, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है सही है? पहला है, इस देश के अनेक उत्खनित पुरास्थलों से वैश्विक संदर्भ में कृषि के प्राचीनतम प्रमाण प्राप्त हुए हैं। दूसरा, प्राचीनतम प्राप्त कृषि अन्न, जौ और धान है। यानी इन दोनों में से जो सत्य है बताइए, तो दोनों सही है, पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश के प्रागैतिहासिक काल से ही समृद्ध सांस्कृतिक विरासत का धनी रहा है। देखिए प्रदेश, प्रदेश की बेलन नदी घाटी क्षेत्र में स्थित कोल्ली हवा को लंबे समय तक विश्व में धान की खेती का प्राचीनतम प्रमाण माना जाता रहा है। इसी तरह वर्तमान में धान की खेती का प्राचीनतम प्रमाण प्रस्तुत करने वाला लहुरा देव भी उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले का ही एक भाग है, इसलिए कथन पहला सही है। उत्तर प्रदेश के अनेक उत्खनित स्थलों से प्राप्त प्राचीनतम कृषि अन्न जौ और धान के साक्ष्य महगड़ा एवं धान के साक्ष्य कोल्ली हवा से जो है प्राप्त हुए हैं। इसके बाद 19, उस स्थल का नाम बताइए, उस जगह का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन मेहरगढ़। दिए गए विकल्पों में प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण सर्वप्रथम बलूचिस्तान के कच्छी मैदान स्थित मेहरगढ़ से मिले हैं, जिसकी प्रमाणिक तिथि लगभग जो है सातवीं सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व यानी सात सौ ईसा पूर्व है, जबकि किले, आ, किले गुल मोहम्मद एवं कालीबंगा की प्राचीनतम तिथि जो है चार, चार हजार ईसा पूर्व और तीन हजार पांच सौ ईसा पूर्व है। प्रश्न संख्या 20 है, निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? सही जवाब है बागोर।
मध्य पाषाण काल के या मध्य पाषाण काल से पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं। पशुपालन के प्रारंभिक साक्ष्य मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम के निकट आदमगढ़ पुरास्थल और राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में स्थित बागौर से मिलते हैं। 21 निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, ताम्रपाषाण युग। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 22 नंबर है, आहड़ सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कौन कथन सही है? कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा विकल्प सही होगा। जैसे पहला है, आहड़वासी तांबा गलाना जानते थे। दूसरा, ये लोग चावल से परिचित नहीं थे। तीसरा कथन है, धातु का काम आहड़वासियों के अर्थव्यवस्था का एक साधन था। चौथा, यहाँ से काले लाल रंग के मृदभांड मिले हैं जिन पर जो है समानता सफेद रंग से ज्यामितीय आकृतियां उकेरी गई है। देखिए अगर बात करें पहला, तीसरा और चौथा जो स्टेटमेंट है मतलब कि सही है, दू, दूसरा जो स्टेटमेंट है वो गलत है, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आहाड़ दक्षिण पूर्वी राजस्थान में स्थित एक प्रमुख ताम्रपाषाणिक संस्कृति स्थल है। आहाड़ संस्कृति के लोग मूलतः कृषक एवं पशुपालक थे। वे गेहूं, जौ और चावल से परिचित थे। आहाड़ का एक अन्य नाम तांबवती यानी तांबा वाला स्थान भी मिलता है, जिससे सूचित होता है कि यह तांबा बहुतायत में उपलब्ध था। यहाँ के निवासी तांबे को गलाकर मनचाही वस्तुएं तैयार करते थे। धातु का काम अहड़वासियों की अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख साधन था। यहाँ से काले लाल रंग के मृद भांड की प्राप्ति हुई है, जिन पर सामान्यतः सफेद रंग से ज्यामितीय आकृतियां उकेरी गई हैं। तेईस नंबर है, निम्न में से किस एक पूरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? निम्न में से किस एक पूरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो याद रखिएगा मेहरगढ़, बी ऑप्शन। बलूचिस्तान में स्थित पूरा पूरा स्थल मेहरगढ़ से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। चौबीस नंबर है, नौदा टोली का उत्खनन किसने किया था? नौदा टोली का उत्खनन किसने किया था? तो एच डी संकालिया ने, एच डी संकालिया। नौदा टोली मध्य प्रदेश का उत्खनन डेकन कॉलेज पूना के प्रोफेसर एच डी संकालिया ने कराया था। यह स्थल इस महाद्वीप का सबसे विस्तृत उत्खनित ताम्रपाषाणिक स्थल है, जिसकी तिथि लगभग जो है ईसा पूर्व 1500 से 1300 के मध्य जो है निर्धारित की गई है। 25 नंबर, नौदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? नौदा टोली किस राज्य में अवस्थित है?
तो मध्य प्रदेश, याद रखिएगा, डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। छब्बीस नंबर है, बृहत बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है। बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है मृतक को दफनाने के स्थान के रूप में, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। नौ पाषाण युगीन दक्षिण भारत में शवों को विभिन्न प्रकार के समाधियों में दफनाने की परंपरा विद्यमान थी। इन समाधियों को जो विशाल पाषाण खंडों से निर्मित है, बृहत पाषाण या मेगालिथ के नाम से जो है जाना जाता है। इनके विभिन्न प्रकार है, जैसे शीर्ष समाधि, pit circle, cairn circle, dolmen, umbrella stone, hood stone, कंदराएं, मेहिर आदि। सत्ताईस नंबर है, राख का टीला निम्नलिखित में से किस नौपाषाणिक स्थल से संबंधित है? राख का जो टीला है, राख का टीला किस नौपाषाणिक स्थल से संबंधित है? सही जवाब है संगन कल्लू, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कर्नाटक में मैसूर के पास बेलारी जनपद में स्थित संगन कल्लू नामक नौपाषाण कालीन पुरास्थल से राख के टीले प्राप्त हुए हैं। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? याद रखिएगा, भीमबेटका जिसके लिए प्रसिद्ध है वह है आपका गुफाओं के शैल चित्र, ठीक है, पत्थरों पर किए गए जो है कलाकारी। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज के समीप स्थित भीमबेटका प्रागैतिहासिक शैल चित्र का श्रेष्ठ उदाहरण है। इन गुफाओं में जीवन के विविध रंगों को पेंटिंग के रूप में उकेरा गया, जिनमें हाथी, सांभर, हिरण आदि के चित्र हैं। अब तक लगभग 700 शिलाश्रय की पहचान की जा चुकी है, जिसमें 500 में चित्र पाए गए हैं। 29 नंबर है, निम्न में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? निम्न में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? सही जवाब है भीमबेटका, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तीस नंबर है, भीमबेटका की गुफाएं कहां स्थित है? भीमबेटका की गुफाएं कहां स्थित है? तो अब्दुल्लागंज रायसेन में, याद रखिएगा काफी महत्वपूर्ण है। भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। आप देख रहे हैं कि लगातार एक ही प्रश्न को हम लोग रिपीट कर रहे हैं, तो याद रखिएगा भीमबेटका की गुफाएं कहां स्थित हैं, ये गुफा किसके लिए प्रसिद्ध है, और बताइए कि ये इस या प्रश्न हो सकता है कि भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं, तो याद रखिएगा भीमबेटका, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
इसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न है 32, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातत्ववेत्ता ने पहली बार भीमबेटका गुफा को देखा और उसके शैल चित्रों के प्रागैतिहासिक महत्व को खोजा? किस भारतीय पुरातत्ववेत्ता ने पहली बार भीमबेटका गुफा को देखा और उसके शैल चित्रों के प्रागैतिहासिक महत्व को खोजा? तो याद रखिएगा सही जवाब है वीएस, कौन? वीएस वाकणकर। वाकणकर मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित भीमबेटका प्रागैतिहासिक शैल चित्रकला का श्रेष्ठ उदाहरण है। इसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में वीएस वाकणकर ने की थी। यूनेस्को ने भीमबेटका शैल चित्रों को विश्व विरासत स्थल के सूची में जो है सम्मिलित किया है। भीमबेटका को किसने खोजा था? नेक्स्ट प्रश्न, भीमबेटका को किसने खोजा था? तो याद रखिएगा डॉक्टर विष्णुधर वाकणकर, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भीमबेटका की खोज डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर ने की थी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने विष्णु श्रीधर के स्थान पर विष्णुधर दिया है। इसका उत्तर निकल निकट जो होगा वो सी ऑप्शन होगा। गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण हुआ था। गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण हुआ था। इसका सही जवाब हो जाएगा हस्तिनापुर में, ऑप्शन ए। गंगा यमुना दोआब की सांस्कृतिक परंपरा संभवतः उस संस्कृति के साथ शुरू होती है जिसे अपने अत्यंत विशिष्ट मृदभांड के नमूने के कारण गैरिक मृदभांड कहा गया। इस मृदभांड परंपरा के पात्र सर्वप्रथम हस्तिनापुर की खुदाई के दौरान प्रकाश में आए थे। 1950 से बावन के दौरान हस्तिनापुर नामक पुरास्थल की खुदाई बीबी लाल के निर्देशन में हुई थी। बीबी लाल। तमरासन काल में महा तमरासन काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह रखकर जो है दफनाते थे, यानी डायरेक्शन क्या हुआ करता था। महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। याद रखिएगा सही जवाब हो जाएगा उत्तर से दक्षिण की ओर, यानी सही ऑप्शन है ऑप्शन ए। महाराष्ट्र के ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति यानी जोरवे संस्कृति के नेवासा, दैमाबाद, चंदौली, इनामगांव आदि पुरास्थलों में मृतकों को उत्तर से दक्षिण के दिशा में जो है दफनाया जाता था। कब्र में मिट्टी की हंडियां, मिट्टी के घड़े और तांबे की कुछ वस्तुएं भी रखी जाती थी। 36 निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवदान से प्राप्त हुए हैं? निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवदान से प्राप्त हुआ है?
सही जवाब हो जाएगा बुर्जहोम, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जम्मू एवं कश्मीर में श्रीनगर के निकट स्थित बुर्जहोम से नवपाषाणिक अवस्था में मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी जो है सावधान से प्राप्त हुआ है। गर्तवास यानी गड्ढों वाले घर भी यहाँ की प्रमुख विशेषता है। 37 निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिलता है? किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? तो याद रखिएगा बुर्जहोम, ऑप्शन ए। इसके बाद 38 गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहां से? तो बुर्जहोम से। ये प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है। 39 है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और एक तरफ ऐतिहासिक स्थल, दूसरे तरफ ख्याति का कारण दिया गया है। बताना है कि कौन से सही सुमेलित हैं, कौन से सही सुमेलित हैं। तो देखिए चंद्रकेतुगढ़, चंद्रकेतुगढ़ का संबंध टेराकोटा कला से और गणेश्वर का संबंध ताम्र, बताइए ताम्र कलाकृतियां, यानी दूसरा तीसरा बिल्कुल सही जवाब है, यानी सही ऑप्शन डी ऑप्शन है। बुर्जहोम नामक नवपाषाणिक पुरास्थल जम्मू एवं कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में अवस्थित है। इस पुरा स्थल की खोज 1935 में डी टेरा एवं पीटरसन ने की थी। इस पुरास्थल से गर्तावास के साक्ष्यों की प्राप्ति हुई है। चंद्रकेतुगढ़ पश्चिम बंगाल प्रांत में स्थित एक प्रमुख ऐतिहासिक पुरातात्विक पुरास्थल है जो विधाधारी, विधाधरी नदी के तट पर अवस्थित है। यहाँ से ऐतिहासिक काल के टेराकोटा कला के कई उदाहरण प्राप्त हुए हैं जो तत्कालीन शिल्प कौशल की एक असामान्य विशेषता को प्रदर्शित करता है। गणेश्वर राजस्थान प्रांत में स्थित एक प्रमुख ताम्र पाषाणिक पुरा स्थल है, ठीक है। और इस पुरास्थल की खोज राजस्थान विश्वविद्यालय के पुरातत्व विभाग के प्रोफेसर रतन चंद्र अग्रवाल ने की थी। इस पुरास्थल से दोहरी पेंचदार सिरे वाली ताम्र वर्णाग्र मछली पकड़ने का कांटा तथा विभिन्न प्रकार के मृद भांड प्राप्त हुए हैं। फोर्टी नंबर है, विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? सही जवाब है लेखहिया, यानी D option. Doctor J N Pandey की पुस्तक पुरातत्व विमर्श के अनुसार विंध्य क्षेत्र के लेखैया के शिलाश्रय संख्या वन से मध्य पाषाणिक लघु पाषाण उपकरणों के अतिरिक्त सत्रह मानव कंकाल प्राप्त हुए हैं, जिनमें से कुछ सुरक्षित हालत में हैं, अधिकांशतः क्षत विक्षत अवस्था में प्राप्त हुए हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के ओरेगॉन विश्वविद्यालय के जॉन आर लुकास के अनुसार लेखैया में कुल सत्ताईस मानव कंकालों की अस्थियां मिली है।
41 अभिकथन ए है कि विंध्य क्षेत्र के पाषाण युगीन लोगों ने नूतन भूतल काल के अंत में गंगा घाटी में प्रव्रजन किया। कारण आर, जलवायु परिवर्तन के कारण इस काल में शुष्कता का चरण था। इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है, आप बताइए। ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जी आर शर्मा ने सराय नाहर राय में खुदाई के बाद यह अवधारणा दी कि नूतन भूतन, नूतन भूतल काल के अंत में सूखे के कारण विंध्य क्षेत्र में भोजन के कमी के कारण लोगों ने गंगा घाटी क्षेत्र में प्रवास किया था। 42 है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित विभागों या मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित विभागों या मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? इसका सही जवाब हो जाएगा संस्कृति, यानी ऑप्शन ए। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण archaeological survey of India Bharat सरकार के संस्कृति मंत्रालय के अधीन एक विभाग है। 43 है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को। अलेक्जेंडर कनिंघम को एक ब्रिटिश सेनाधारी के रूप में बंगाल इंजीनियर ग्रुप के साथ काम करने के लिए तैनात किया गया। उन्हें भी भारतीय पुरातत्व के जनक के रूप में जाना जाता है। 44 राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहां पर है? राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में है, काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय जिसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कर दिया गया है, ये मध्य प्रदेश भोपाल में स्थित है। यह भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त शासी संगठन है। 44, 45 मानव सभ्यता के विकास की कहानी दर्शाने वाला देश का सबसे बड़ा संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो आपको मालूम है, सही जवाब हो जाएगा भोपाल। और इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में सैंधव सभ्यता एवं संस्कृति इसके बारे में DISCUSS करेंगे, इस पर आधारित प्रश्नों को भी एनालिसिस करेंगे। तो आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने अभी तक इसका पीडीएफ प्राप्त नहीं किया है, घटना चक्र का पीडीएफ अवेलेबल है, अगर आप लोग को चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इन सब मतलब कि इसके बारे में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। और आप अपना प्रतिक्रिया जरूर देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। Thank you.